नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, लहसुन का मुरब्बा है एक विशेष औषधि। आइए जानते हैं इसके गुणों के बारे में। लहसुन तो अपने आप में कई रोगों के लिए एक रामबाण औषधि है ही और इसके गुण धर्मों के बारे में आप बहुत अच्छी तरह से जानते ही हैं। आइए आज हमारे इस वीडियो में आपको बता रहे हैं लहसुन का मुरब्बा के बारे में कि ये कैसे बनाया जाता है और इसके क्या-क्या लाभ हमको मिलते हैं। चलिए जानते हैं इस महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। लहसुन का मुरब्बा बनाने का सबसे पहले तो तरीका जानते हैं। लहसुन का मुरब्बा तैयार करने के लिए आपको 600 ग्राम अच्छी क्वालिटी का लहसुन लेना है और एक किलो छत्ते का तोड़ा गया शहद लेना है, यानी कि शुद्ध शहद। सबसे पहले लहसुन को छीलकर उसकी एक एक कली को अलग अलग कर लें और उनको लगभग 1500 ग्राम आयतन के साफ कांच के मर्तबान यानी कि बर्तन में डाल करके उसमें शहद भर दें और इसको चला करके ढक्कन को टाइट बंद करके एक महीने के लिए रख दें। संभव हो तो इसको अपने घर में आटे के कनस्तर में दबा कर रख दें तो और भी अच्छा मुरब्बा तैयार होता है। एक महीने के बाद इस मर्तबान को आटे के कनस्तर से बाहर निकाल लें और इस तरह से अपना बनाया गया लहसुन वाला मुरब्बा तैयार हो जाएगा आपका। इसके बाद इसकी सेवन विधि आइए जानते हैं। इस मुरब्बे को मौसम के हिसाब से मात्रा घटा बढ़ाकर सेवन किया जाता है। गर्मियों के मौसम में इस मुरब्बे में से एक कली लहसुन और आधा चम्मच शहद का सुबह और ऐसे ही शाम को सेवन करना है। सर्दियों के मौसम में तीन कली लहसुन और एक चम्मच शहद का सेवन सुबह और शाम को किया जाता है। इस तरह से ये एक बार में तैयार किया गया मुरब्बा कई महीने तक चल जाता है और एयर टाइट रखने पर कई महीनों तक खराब भी नहीं होता है। मधुमेह के रोगी भी इस मुरब्बे का सेवन कर सकते हैं। लहसुन का मुरब्बा सेवन करने से क्या-क्या लाभ मिलता है, अब ये जानते हैं। लहसुन के मुरब्बा सेवन करने से हमारे शरीर को कई सारे लाभ मिलते हैं। इन लाभों की जानकारी हम आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से दे रहे हैं। इसके सेवन से शरीर में पैदा होने वाले वात के रोग जैसे कि जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों में खिंचाव और जकड़न, नसों की कमजोरी इत्यादि रोग नष्ट होते हैं। इसके सेवन से शरीर के बल में वृद्धि होती है और यह बढ़ती उम्र के साथ शरीर को कमज़ोर पड़ने की प्रक्रिया को मंद करता है, जिससे बुढ़ापे के लक्षण जल्दी नहीं आते हैं। नपुंसकता दूर करके काम शक्ति बढ़ाने में इस मुरब्बे का बहुत अच्छा लाभ होता है। इसके सेवन से पुरुषों की स्तंभन शक्ति बढ़ती है। लहसुन का मुरब्बा सेवन करने वाले की त्वचा चर्म रोगों से मुक्त हो जाती है और चेहरे पर एक विशिष्ट आभा उत्पन्न होती है। पेट में गैस की समस्या के लिए भी इस मुरब्बे का सेवन करके गर्म पानी पीने से बहुत लाभ मिलता है। इस हमारे वीडियो में दी गई सभी जानकारी हमारी समझ में पूरी तरह से हानि रहित हैं, फिर भी आपके ayurvedic चिकित्सक के परामर्श के बाद ही इनको प्रयोग करने की हम आपको सलाह देते हैं।
ध्यान रखें कि आपका चिकित्सक आपके शरीर और रोगों को सबसे बेहतर ढंग से समझता है और उसकी सलाह का कोई विकल्प नहीं हो सकता है। लहसुन का मुरब्बा बनाने और उसके सेवन करने से मिलने वाले लाभों की जानकारी वाला या हमारा वॉइस ओवर अच्छा और लाभकारी लगा हो तो कृपया इसको लाइक और शेयर भी आप करें ताकि और लोगों को भी ये जानकारी प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।